Hello friends, welcome to taiyariopedia, जहां हम आपको कराते हैं daily current affair. तो आज है बीस जून दो हज़ार तेईस। तो चलिए देखते हैं आज के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो आपके आने वाले हर एक एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट, हाल ही में नई दिल्ली में स्थित Nehru memorial museum and library का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। मोस्ट I am P इसे टिक मार्क कर लीजिए, मोस्ट I am P question ये बन सकता है एग्जाम में, क्योंकि Nehru memorial museum and library का नाम बदलकर प्रधानमंत्री संग्रहालय लाइब्रेरी सोसाइटी कर दिया गया है। तो इसे आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा I am P point ये हो सकता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में रिटायर्ड इंस्टीट्यूट की डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट दो हज़ार तेईस के अनुसार देश के सबसे भरोसेमंद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया संगठन D D India All India Radio है। तो इसे दो हज़ार तेईस की रिपोर्ट के अनुसार इसे बताया गया है। रिटायर इंस्टीट्यूट की डिजिटल जो न्यूज़ रिपोर्ट आती है दो हज़ार तेईस की, उसमें सबसे भरोसेमंद और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया संगठन में डी डी इंडिया और ऑल इंडिया रेडियो, यह दोनों का नाम सामने आया है। तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में रामचंद्र गुहा की पुस्तक एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीता है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। रामचंद्र गुहा की जो पुस्तक है एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीत लिया है इसने, तो इसका नाम आपको ध्यान में रखना है। ये मोस्ट I am P question बन सकता है एग्जाम के लिए, क्योंकि इनकी पुस्तक का नाम आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में वारकरी समुदाय ने महाराष्ट्र में पालवी पर्व मनाया है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वारकरी समुदाय, तो महाराष्ट्र में पालकी पर्व मनाया गया है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है, पूछ सकता है एग्जाम में यह पर्व, तो इस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में कर्नाटक राज्य सरकार ने धर्मांतरण विरोधी कानून को समाप्त कर दिया है। तो जो जिसमें जब लोग धर्मांतरण करते थे तो उससे भी कई सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती थी, तो अब इसी को चलते इससे जो विरोध उत्पन्न होते थे तो अब उस कानून को समाप्त कर दिया गया है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में यूनाइटेड किंगडम ने पाकिस्तान देश में पहली बार महिला दूत के रूप में जेन मेरिएट को नियुक्त किया है, तो इनका नाम आपको ध्यान में रखना है, जेन मेरिएट का। पहली बार महिला पाकिस्तान देश में महिला दूत के रूप में यह नियुक्त की गई है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। यूनाइटेड किंगडम ने इसे नियुक्त किया है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में जम्मू कश्मीर राज्य में पहली पंचायत रैंकिंग जारी की गई है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है कि सबसे पहली पंचायत रैंकिंग कहाँ जारी की गई है, तो जम्मू एंड कश्मीर में यह जारी की गई है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट।
हाल ही में सोलह जून को क्या मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेक्षण दिवस मनाया गया है सोलह जून को। तो इसे आपको ध्यान में रखना है, सोलह जून को मनाया गया है पारिवारिक प्रेक्षण दिवस मनाया गया है, अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेक्षण दिवस। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में पहली बार भारत अमेरिका शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाना है? तो यह आपको ध्यान में रखना है, सबसे पहली बार हो रहा है। तो भारत और अमेरिका, भारत और यूनाइटेड नेशन का शिखर सम्मेलन जो होता है वह आयोजन इस बार इंडिया में हो रहा है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन बन रहे हैं अभी एग्जाम में फिलहाल में। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा जूली लद्दाख कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो यह कि पूछा जा सकता है जूली लद्दाख कार्यक्रम की शुरुआत किसने की है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है, भारतीय नौसेना ने इसकी शुरुआत कर दी है, तो आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य की जेलों का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो इसे इसका पॉइंट मैंने पहले भी कवर किया था, तो इसका नाम बदलकर सुधार गृह कर दिया गया है। सारे कारागार का जो नाम था अब उनको कारागार न कह के अब उसे सुधार गृह के नाम से जाना जाएगा, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में जी ट्वेंटी के तहत दो दिवसीय विज्ञान टी ट्वेंटी विज्ञान ट्वेंटी सम्मेलन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में शुरू होगी। इसे आप मोस्ट I am P question tick लगा लीजिए, क्योंकि जी ट्वेंटी से सम्मिलित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। तो यह अब भोपाल में शुरू होगी, मध्य प्रदेश की जो राजधानी है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। अभी हाल फिलहाल में मध्य प्रदेश से रिलेटेड जो क्वेश्चन बने थे उससे अंदर की हिस्ट्री पूछी गई थी, तो आपको भोपाल या जिस स्टेट एग्जाम के आप तैयारी कर रहे हैं उसकी डीपली आपको हिस्ट्री अच्छे से पता होनी चाहिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में सुधांश पंत को नए स्वास्थ्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, तो ये मोस्ट I am P है, आप इसे टिक कर लीजिए। ऐसे क्वेश्चन अभी फिलहाल एग्जाम में बहुत ही बन रहे हैं। अभी यहाँ वन रक्षक और फॉरेस्ट गार्ड इन सब की एग्जाम्स चल रहे हैं, तो उसमें ऐसे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा बन रहे हैं, नियुक्ति वाले क्वेश्चन भी बन रहे हैं। तो इसीलिए मैंने आपको इसको बताया है, सजेशन दिया है कि आप ऐसे सारे क्वेश्चन ज़रूर एग्जाम से पहले देख कर जाइए। तो इनका नाम क्या है? सुधांश पंत हैं, स्वास्थ्य सचिव के रूप में नियुक्त किए गए हैं, इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में पाकिस्तान देश की जो महिला क्रिकेटर है नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। तो इनका आपको नाम ध्यान रखना है, नाहिदा खान है जो पाकिस्तान की क्रिकेटर है, महिला क्रिकेटर, इन्होंने संन्यास ले लिया है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से, तो इसे आपको ध्यान में रखना है इनका नाम। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में एशिया कप दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो कहाँ किया जाने वाला है एशिया कप दो हज़ार तेईस का आयोजन? तो इसे आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं एग्जाम में कि ये खेल खेल से का आयोजन से लेकर क्वेश्चन बनते हैं। तो यह श्रीलंका और पाकिस्तान देश में आयोजित किया जाएगा, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यू एन डी पी, तो इसके द्वारा लिंग सामाजिक मापदंड जो होता है मानदंड G S N I launch किया गया है। तो इसे आपको ध्यान में रखना है किसके द्वारा लॉन्च किया है, तो यू एन डी पी यानी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा, ठीक है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। तो इसका नाम आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में मध्य प्रदेश का कौन सा शहर है? तो उज्जैन शहर में एक दिवसीय ई लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर प्रशिक्षण का आयोजन किया गया है। तो ई लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर प्रशिक्षण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह उज्जैन शहर में किया गया है। और इसके पहले अभी मैंने बताया भोपाल शहर के बारे में, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन यहाँ आयोजित हो रहा है भोपाल में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में केंद्रीय मंत्री कौन है अपने यहाँ के? तो धर्मेंद्र प्रधान जी का नाम आपको ध्यान में रखना है। ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं एग्जाम में, जो नॉर्मल स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं उसमें अक्सर ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, या एस एस सी के एम टी एस के एग्जामों में भी ऐसे क्वेश्चन बनते हैं कि केंद्रीय प्रधानमंत्री या के, केंद्रीय मंत्री या वित्त मंत्री, ऐसे क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं। तो इसे आपको ध्यान में रखना है कि केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, जो गेबान की कृषि सेज परियोजना को हरी झंडी दिखाई दी दिखाई है इन्होंने, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में तेलंगाना राज्य की सुंदर इमारतों और संरचनाओं के लिए इसे कौन सा पुरस्कार दिया गया है? तो ग्रीन एप्पल पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल ग्रीन एप्पल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इसे आपको ध्यान में रखना है। ग्रीन एप्पल पुरस्कार से किसे चुना गया है? तो तेलंगाना राज्य सरकार को वो चुना गया है। किस वजह से? तो यहाँ की जो सुंदर इमारतें हैं और उनकी जो संरचनाओं के बारे में जो साफ सुथरा और उनके बारे में ध्यान रखा जाता है, इसी के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। हाल ही में इंडियन ऑयल कॉर्प ने हरियाणा राज्य में क्या किया है? तो विमानन ईंधन संयंत्र स्थापित करने के लिए लेंजेट के साथ साझेदारी की है। तो इसे आपको ध्यान में रखना है। यह क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर बन सकता है कि लेंजेट के साथ क्यों साझेदारी हुई है, तो विमानन ईंधन संयंत्र स्थापित करने के लिए हरियाणा की राज्य सरकार ने इसे ऐसा कदम उठाया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो यह थे आज के ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं। तो आपको ये सारे पॉइंट्स कवर करने हैं और यहाँ की पीडीएफ डाउनलोड करके इसको रिवाइज़ करते रहना है। और यदि आप पीडीएफ नहीं डाउनलोड कर सकते तो वीडियो को एक आध बार टू एक्स में सुनकर भी इसे आप एग्ज़ाम के रिलेटेड कवर कर सकते हैं। ज़्यादा हार्ड पॉइंट नहीं रहते, जो मेन मेन पॉइंट्स रहते हैं हम उसी को कवर करते हैं। तो इसे आपको ध्यान में रखना है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए और हमारे आने वाली सारी जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो हैं आप उसका लाभ उठाइए। धन्यवाद।